नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS, मैं हूं आपके साथ ऋतिक। गया जिला के अतरी थाना अंतर्गत डिहुरी गांव में आग लगने की वजह से एक ही परिवार के तीन व्यक्ति की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि घर में अचानक आग लग गई, जिसके कारण घर में रखा सारा सामान जलकर राख हो गया। वहीं जिला प्रशासन मृतक परिवार को चार चार लाख मुआवजा देने की बात कही है। साथ ही मुखिया ने भी अंतिम संस्कार करने के लिए तीन तीन हजार रुपए देने की बात कही है।
वहाँ करीब हमको बारह बजे कॉल गया कि यहाँ घटना हो गया है, आग लग गई जिसमें तीन गो मर, मर गए। तो उस समय हम बोले कि ठीक है, हम थाना प्रभारी को बात करते हैं। थाना प्रभारी से बात किए, थाना प्रभारी आए।
जगलाल मांझी नाम है सर, और उनका फैमिली और उनका सास, वो तीनों रह रहे थे जिनका घटना हुआ है। और उनका जगलाल मांझी के तीन लड़का है, तीन लड़का जिसमें एक मैरिड है और दोनों अनमैरिड है, जो अपने मम्मी के साथ झारखंड में रहता है। इसका शुरू से अंत तक जो घटना हुआ सर, जब हम वहाँ पहुँचे तो देखे कि लाश जला हुआ है बिल्कुल।
फिलहाल खबरों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, बने रहिए NATION NEWS के साथ। धन्यवाद।